ट्वेंटी क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है आज के लिए। तो देखिए, आज जो है nios वेबसाइट पर एक नया अपडेट आया है। तो सबसे पहले आपको जाना है nios वेबसाइट पर, N I S dot S C dot in पर आपको ओपन करना है। फिर आपको सीधा नीचे आना है जहाँ पर जो है अनट्रेंड टीचरों के लिए सूचना प्रसारित की जाती है। तो फिर आपको देखना है, यहाँ पर देखिए एक निक प्रिंसिपल वेरिफिकेशन आप रजिस्टर्ड टीचर ओपन टिल अट्ठाईस दो दो हज़ार अट्ठारह ऑनलाइन सब। हाँ, तो यहाँ पर देखिए, यह जो है आपके शिक्षक साथी, बहुत से शिक्षक साथी जो है कमेंट करते हैं कि हमारा प्रिंसिपल वेरिफिकेशन अभी तक नहीं हुआ है तो हम क्या करें। तो यहाँ पर देखिए, nios ने एक जो है बड़े कदम लेते हुए फिर से प्रिंसिपल वेरिफिकेशन जो है ओपन कर दिया गया है अट्ठाईस दो दो हज़ार अट्ठारह तक। जी हाँ दोस्तों, 28 तक जो है यह प्रिंसिपल वेरिफिकेशन प्रक्रिया फिर से शुरू हो गया है। आपके शिक्षक साथी यदि वेरिफिकेशन नहीं किए हैं, क्योंकि जो है बिना प्रिंसिपल वेरिफिकेशन के जो है एग्ज़ाम फॉर्म और जो है परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा, आपका स्कूल का सत्यापन नहीं हो पाएगा। इस कारण से जो है बहुत से शिक्षक साथी करीबन जो है आ, करीबन जो है डेढ़ या दो लाख जो शिक्षक साथी हैं जो अभी तक प्रिंसिपल वेरिफिकेशन नहीं हुआ है और बहुत से शिक्षक साथियों को जो है फॉर्म जो है कैंसिल में आ गया है। तो उन शिक्षक साथियों को जो है अभी तक प्रिंसिपल नहीं वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, तो कृपया करके अपने प्रिंसिपल से कहिए। अगर प्रिंसिपल का जो है रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो यहाँ पर देखिए बात बताया गया है, the process of verification of record by the principal is same. If principal has already registered then kindly use the same details for entering into the system. If not registered till date then register and do the verification of the teacher. Verification can be done till अट्ठाईस दो दो हज़ार अट्ठारह। अर्थात अगर जिन प्रिंसिपल का अभी तक जो सिस्टम में रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो आप यहाँ से क्लिक कीजिए। देखिए जो पहले आप जो वेरिफिकेशन करवाते थे बिल्कुल वैसे ही करना है। आपके स्कूल का जो है यूडाइस कोड आप डालिए, फिर टाइप ऑफ स्कूल, तो यहाँ पर देखिए स्कूल आपका कौन सा है, गवर्नमेंट है या गवर्नमेंट एडिट है या एनएडेड प्राइवेट स्कूल है। तो यहाँ पर देखिए इनमें से आपको सिलेक्ट करना है। फिर आपको जो है नेम ऑफ प्रिंसिपल, फिर आप स्कूल का जो है प्रिंसिपल का नाम रहेंगे, फिर जो है आपके बाद जो है नंबर ऑफ अनट्रेंड टीचर्स, फिर स्कूल में जो है कितने अप्रशिक्षित शिक्षक हैं उनके नाम लिखना है, संख्या बताना है। फिर ईमेल एड्रेस, जी हाँ दोस्तों, ईमेल एड्रेस बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे कि आपने जो है करवाए हैं तो आपको पता ही है, लेकिन जो शिक्षक साथी नहीं करवाए हैं उनको आप यह जानकारी ज़रूर दीजिए। फिर आपको जो है मोबाइल इंटर द डिजिट, फिर आपको मोबाइल नंबर डालना है। फिर Aadhaar number, if you are from state of Assam and Meghalaya please enter voter ID number here. तो यदि असम से हैं या मेघालय से हैं तो आप जो है वोटर आईडी से भी आप डाल सकते हैं। अगर आप ये दो जगह से छोड़कर दूसरे जगह से हैं तो जो है आपको आधार नंबर डालना अनिवार्य है। प्लीज़ उसके बाद जो है आपको पासवर्ड चुनना है, फिर आपको सबमिट करना है। तो इस प्रकार से जो है प्रिंसिपल जो है इस सिस्टम में जो है रजिस्ट्रेशन हो जाते हैं। फिर आपको जो है पीछे आना है, यहाँ पर देखिए, फिर यहाँ से आपको स्कूल डालकर जो है आप जो है वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और यहाँ जो लिंक है यहाँ पर देखिए, यहाँ देखिए ये जो है यहाँ पहले स्टडी सेंटर केवल आता था, तो अब जो है ये यहाँ खुल गया फिर से। यहाँ केवल principal verification and and study centre corner दिया है, तो यहाँ से भी आप जो है कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, click for the record by record to be verified by the principal verification open till. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी आप करेंगे तो वही लिंक आपका खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ से भी आप खोल सकते हैं। फिर जो है आप यहाँ टीचर सेक्शन पर, पर जाएंगे तो यह जो है कल ही इसको डाल दिया गया था, लेकिन जो है ओपन नहीं हुआ था, इस कारण से हम वीडियो नहीं बनाए। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपको ऑर्डर के बारे में देखना है तो यहाँ से आप देखिए, यहाँ पर इसको आप ओपन करेंगे तो एक PDF डाउनलोड होगा, उसमें बताया गया है कि प्रिंसिपल वेरिफिकेशन क्यों ज़रूरी है और यह जो है क्यों ओपन किया गया, क्योंकि जो है 31 मार्च 2019 तक सभी शिक्षक साथी जो 13 लाख अनट्रेंड टीचर हैं उनको जो है बहुत ही ज़रूरी है। इस कारण से जो है यह सबसे बड़े कदम जो है हमारे nios ऑफिस ने लिया है कि फिर से जो है ये लास्ट सुनहरा मौका आपको दिया गया है। तो आप अपने साथियों के साथ यह जो जानकारी है ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनका भी भला हो। धन्यवाद शिक्षक साथियों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद साथियों।